प्रदोश का अगर दिन हो, और प्रदोश का अलका समय हो, और एक्जाम प्रदोश के बाद हो, या आपको तारिक मालूम पढ़ जाओ उसके पहले अगर 15 दिन, 20 दिन पहले भी प्रदोश पढ़ जाओ, तो बेलपत्री सम्भागी बना, समभागी मतलब यह जो चिकना वाला पत्ता होता है बेलपत्री का सीधा वाला भाग और इस पत्ती का भी सीधा भाग यह दोनों जो बेलपत्री के चिकने भाग होते हैं मारत यह बेलपत्री का जो चिकना भाग हो इन दोनों में लाल चंचा लगा कर बेलपत्री के भाग को ज श्री शिवाय नमस्तुभ्यम् या पंचाक्षर मंत्र नमस्तुभ्यम् या शडाक्षर मंत्र ओम नमस्तुभ्यम् शिव महापुरान का मूल मंत्र हो, इसमन्न करकर उस मंत्र का अपनी कामना कहकर, अशोक सुंदरी वाली जगा पर उसको छुआ कर, भगवान शंकर पर उसका इसपर्श कराकर, उसको लाकर, नंदी का एक चरण, उंचा भाग, जहां चरण का हो, नंदी जब शिव जी के सामने करकर रख दीजिए, और थोड़ा सा मून, हारा मून थोड़ा सा, शिरी गणेजी महाराज का नाम लेकर, किसी दी गवशाला में या नंदी गंड जहां हो, आपके महले में नंदी हो, जो भूमता हो रोड़ पर, कोई बेल हो, तो उसको वो मून खिला दीजिए, और उसके सफलता मिले, कर करना किसको पड़ेगा, जो वेपार करने जा रहा है, जो नोकरी करने जा रहा है, जो सभीस करने जा रहा है, जो एपलाई करने जा रहा है, जो एपलाई के लिए आगे बढ़ने जा रहा है, कोई कॉम्पटिशन एक्राम में लेखने जा रहा है, दोस्तों, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए ताकि मैं आपको परदीब मिश्राजी के और उपाय बता सकूं